नमस्कार आप एकने पुलिस वाला वेब न्यूज और मैं हूँ आपके साथ कल्चन आईए करते हैं बुलेचिंग के शुरुआत सिंग्रॉली जिलेगी जुतरंगी तहसील अंतरगत ग्राम बगदरा कला के जंगल में आग लग गई जंगल वभाग बेखबर है सी तरह हर वर्ष गर्मी के सीजन में आधी और तूफान आने पर प्रहा जंगलों में आग लग जाती है परंदो जंगल वभाग की लापरवाही की वजह से लाकों के संपत्ती जल कर राख हो जाती है दोशी वक्ती के वरुद कड़ी कारवाही की जाने बाबत डियाफो सिंग्रॉली का ध्यान इस और आकशित कराया गया है मर्ला के बकौरी गाव में बैगा समाज के नवाले के दुल्हा दुलहन का विवाह हो रहा था अभी देवरात कलेक्टर जग्रीश चंडर जातिया के नरदेश पर महिला बाल विकास तहसिलदार और पुलिस विवल की टीम मौके पर पहुंच कर बाल विवाह को रुखवाया किया पुलिस ने घिराबंदी कर दोनों युवकों को दबोच लिया युवकों के पास से एक थेला मिला है जिसमें 10 किलो गांजा पाया किया है जिसका बाजार भाव लगबक एक लाक रुपए कीमत बताई जारी है साथी आरोपियों के पास से दो मोबाइल होंडा साइन मोटर साइकल जपकर दोनों आरोपी मंगरू लाल 29 वर्ष्ट राजेश यादव 22 वर्ष्ट को हिरासत मिली कर पुलिस मामले की तफ्तीश कर रही है जिनोरी जिला अब धीरे धीरे मादक दसकरी के लिए मशूर हो रह है आए देन गांजी की खेप पुलिस पकड़ रही है अभी हाली में कुछ दिनोरी जिले में अफीम की खेती करते हुए लोगों को पुलिस ने पकड़ा था जिले में मादक दसकरी का गिरो लंबे समय से सकरी है तसकरी करने वाले लोग हमेशे चबलपोर अमरकंटक मार्ग के सहरे मादक दसकरी कर रही है कि राजे बादक पर विजिवत कारवाई की गई उनके पास से मोटा फैकल और मोबाइल जब्किये गया है तो अब कि अधिक्रिया रूपी कहां के यह मंगरू लाल यादो है जो उन्तिस वर्ष का है और राजे सियादो है दोनों यह गोरक पूर गोरक पूर चान्दानी थ इस ताफी समय से इस अब जो नजारा आप देखने वाले है यह अजब जिन्डोरी का गजब नजारा है जिन्डोरी जुले में नेतागिरी किस कदर हावी है इसका आप नमूना भानपूर गाव के खकरी टूला में देख सकते हैं स्वारत और आपसी खीचतान के चलते जन्ता का पैसा का कैसे बंटाधार कर दिया गया है नेतागिरी करने वाले नेता अपनी नेतागिरी चमकाने के लिए करड़ो रुपए की लागस से बने भवन को नेतागिरी की वेदी में पूर्णा होती ले ली है और इस जिम्यदार प्रशासन मौन होकर मूग तर्शक बना हुआ है आपको बता दे कि भानपुर के खकरी ठूला गाव में नितागिदी का एक अनुका नजारा देखने को मिला गाव में वश 2011-2012 में हाई स्कूल भवन विल्डिंग बनवाई गई लेकिन इस्थानी नेताओं की गुडबाजी और मोहले की रणीटी ने तूल पकल लिया आखिरकार हाई स्कूल भवन राजनीटी की भीड चड़ गया स्कूल भवन में जानवर और असमाजिक तत्वों का जमावरा लगा रहता है आसपास के लोग स्कूल में कंडे बनाने सहित भवन का जम कर उपयोग कर रही है पंचात के जमदार और ब्लॉक शिक्षा धिकारी अमरपुर सहित जला प्रशासन मौन होकर मूग दर्शब बना हुआ है क्या करोडो रुपए की बिल्डिंग का कोई दूसरा उपयोग नहीं हो सकता इस बात की जन चर्चा जन मानस में हो रही है आकर हाई स्कूल भवन के साथ राजनीती का गंदा खेल क्यों खेला गया इस बात की भी जाच होनी चाहिए और दोशियों के उपर कारवाही होनी चाहिए जिससे जन मानस में एक अच्छा संदेश चाहे चंबल की सांसदी सीट पर घमासा नेता हो रहे गाव की जन्दा से रूबरू श्री नरेन सिंग्तोमर जी ने कॉंगोस पनिशाना साते हुए कहा कि चार महीने में इतना पैसा कमाया है तो चार साल में पूरा प्रदेशी बेच देंगे मुरेना श्यवपूर लोगसभा चेट्र के बीजेपी के पत्याशी ग्वालियर के सांसदी श्री नरेन सिंग्तोमर जी के साथ पूर विधायक सुविदा सहीं रजोदा की ग्रामीन इलाकों में सभा जिसमें ग्राम कनहार धुदा सहसराम खुरचान के लोगों की मागों को पूरा करने का आश्वासन भी दिया तोमर जी का खुब स्वगत किया और जनता ने अब प्रण लिया है कि इस बार भारत की पिधार मंट्री शी नरेन मोदी जी को ही बनाना है ग्राम कनहार और आसपास के गावों में मूलभू सुवधा बहुत कम है तर भी लोग इस बार मोदी जी को लाना जाते हैं ताकि इनके गाव और देश का विकास हो सके इसक्या है जो आप लेना मोदी जी को पड़तान मंदी बोजाते हैं लरेन बोडी univers के पर सालों में क करने है जंता का तो कहना है क्याना है कि सर नोटवंधी की जी एसटै लगाई है जिससे काफी नुक्सान हुआ है बह मुए जा सब जी बार लाए के लिए बढाई करके लि राष्टी मुद्धा हो, चा देश के इसका मुद्धा हो, चा कोई मुद्धा हो. यहां एक और बोजर कोणों का कहना है कि मोडी जी भिर से आना चाहिए, यहां हम यूबाओं से जानना चाहेंगे, कि यूबाओं की इस विशे में क्या राया है? जिस वार कोण आने वाला है? आम मोडी जी को लिटाइके मोडी जी आना चाहिए. मोडी जी को क्यों देना चाहिए? बोज बलाई करते हैं, अनोंने देस्के बहुत अच्छा काम किया. या तुम भी चोगीदार हो? आप भी चोगीदार है. लोग कहते हैं कि चोगीदार चोर है. बताओ भई चोगीदार चोर है कि नहीं? नहीं! नहीं! तो आपका चोगीदार इमांदार है? इमांदार है. चोरों के बारे में बताएंगे? चोर गादी खांदान है. सबसे बड़ पिछले साट सालों से चलिया रही इस बार जंता का कहना है मोधी सरकार रहे हैं डिनूरी दिले कि खुरपार गाव में पानी को लेकर पुलस वाला वेब न्यूज चैनल में खबर परसालित की गई खबर परसालित होने के बाद जिम्मदार नींद से जागे और पानी का टेंकर खुरपार गाव में पहुचा आपको बता दे कि खुरपार गाव में पानी को लेकर कोहरा मचा हुआ है गाव में कुवा तलाव सूख चुके हैं और हेड़ पंप हवा उगलने लगा है आपको बता दे कि खबर परसालित होने के बाद पंचायत के जिम्मदार जन पतने धी और करमचारी नींद से जागे हैं और खुरपार में टेंकर से पानी सप्लाई शुरू कर दी गई है लेकिन खुरपार गाव के अबादी लगबख साथ टोला भी में बसी हुई है लेकिन पंचायत के द्वारा महस एक टेंकर पानी ही दिया जा रहा है जिससे ग्रामीनों के बीच विवाद होने के सिती बन रही है एक टेंकर पानी ऊच के मुँ में जीरा साबित हो रहा है पंचायत के जिम्मेदार आबादी के हिसाब से पानी की सप्लाई करें जोसे ग्रामीन जन्यों को रहात मिल सके महस खाना पूर्ति कर जिम्मेदार जिम्मेदारी से दूर न भागें अने था ऐसे में लड़ाई पानी जो कब से आ रहा है तो कितना पानी आ रहा है इसमें दिन में एक तेंकर पानी वे जाते हैं हमारे गाओं साथ महला परते हैं साथ महला में एक ही टेंकर कितने जगे जाएगा और कितना लीटर पानी मिलेगा आप यह सोच सकते हैं एक ही टेंकर के वज़े से हमारे यहां बिवाद की इस्तिती बन सकता है और बुलिटर में फ्लाहल इतना ही और भी खबरों के लिए आप देखते रहिए पुलस वाला बैपनी में